हलो फ्रेंज स्वागत है सुवन किचन में आपका फ्रेंज आज मैं बनाने जा रही हूँ गाजर मुली और मिर्च का अजार तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाएंगे और क्या-क्या चाहिए इसे बनाने के लिए तो सबसे पहले हमने गाजर, मूली और मिर्च को धो के और इस तरीके से पीसेज में कट कर लिया है इसका वाइट पार्ट हमने इस तरीके से निकाल दिया है गाजर का और ये दो गाजर है और एक मूली हमने लिया है आप अपने हिसाब से जिपना आपको अचार बनाना है उस तरीके से ले और इसमें बिलकुल पानी नहीं होना चाहए और यह मिर्च हमने पत्ली वाली मिर्च हमने लिया है तो हम इसे कटनी करेंगे और आप मोटे मिर्च ले रहे हैं तो इस तरीके से बीचोबीच से adopted लगा सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, इसे हमने दोकर कट कर लिया है, इक निभू लिया है, इसका जूस सम्याचार में डालेंगे, तो चलिए बनानाई स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम कैस ओन करके कडाही रखतेंगे, गर्म होने देंगे, और इसमें डालेंगे राई, देर चमर्च और इसे एक मिनद तक हम रोष्ट करेंगे इस तरीके से तो आप देख सकते हैं राए रोष्ट हो गया है तो इसमें सौफ हम डालेंगे देर टेबल इस्पून और इसके अंदर मेथी दान जीरा डालेंगे एक टेबल इस्पून उसके पास ही इसमें मेथी दान डालेंगे हाफ टेबल इस्पून और इन सब चीजों को हम रोष्ट कर लेंगे इस तरीके से चलाते हुए हमें रोष्ट करना है यहाँ पर कैस हम लो टू मेडियम फ्लेम पर रखे हैं तो यह रोष्ट हो चुका है अच्छा से भून लिया है हमने तो अब एक प्लेट में इससे निकाल कर ठंडा कर लिया है हमने अब मिक्सी जार में डाल कर इसका एक कप तेल डालेंगे सर्शो का तेल है इसमें अचार बहुत अच्छा बनता है और तेल को हम बहुत अच्छे से गर्म करेंगे तिल कर्म हो चुका है तो इसमें हम दो पिंच हींग डाल रहे है उसके बाद से हमने राई लिया है, जीरा लिया है और यहाँ पर हमनेे मेथी, मंग्रायल और सौफ लिया है और इस तेल में इसे सब चीजों को हम डाल कर अच्छा से भूनेंगे तो आप देख सकते हैं इसी पिल्कुल गर्म तेल में हमने डाला है तो यह भून चुका है अब इसके अंदर हम सबसे पहले मिर्च ऐड़ कर देंगे मिर्च हमने कट नहीं किया है क्योंकि हमने पतले वाले मिर्च यूज किया है इसमें आप मोटे वाले ले तो उसे कट करें, इसे हम थोड़े से आधी मिन्ट तक भून लेंगे, उसके बाद से भून चुका है, इसके अंदर हम गाजर और मुली एड़ कर देंगे, गाजर मुली को हमें ज्यादा पकाना नहीं है, इसमें कुछ सेकेंड के लिए हम चला लेंगे इ तो आप देख सकते हैं, मिक्स हो चुका है, अब इसके अंदर में डालोंगी वन फो टेबल इस्पून हल्दी पाउडर, उसके बाद से रेट चीली पाउडर डालेंगे, थोड़ा से डालेंगे क्योंकि हरी मिर्च हम इसमें एड़ किये हैं, धनिया पाउडर डालेंगे ए पर हाफ टेबल इस्पून काला नमक डाल जी हूँ मैं, उसके बाद से हाफ टेबल इस्पून अजवाइन मैंने एड़ किया है, अब अच्छा से हम इस सब चीजों को मिक्स कर लेंगे, तो आप देख सकते हैं, आधी मिनट तक हम मसालों को पका लिये हैं, उसके बाद से र पकाने की जरूरत नहीं है, और गाजर मुली हमें यहां गलाना नहीं है, सिर्फ मसाला मिक्स होने तक हम इसे चलाएंगे, तो अब लाश्ट में हम इसमें नीबू का जूस आड़ कर देंगे, आप यहां पे नीबू के जूस की जगह पे आमचूर पाउडर आड़ कर सकते ह तो आप देख सकते हैं कितना जल्दी यह बन के त्यार हो गए आचार और यह अचार दूपोप दिखाने की जरूरत नहीं है इसे, इसे ठंडा करके एक जार में आप रखें और फ्रीज में अराम से इसे 10-15 दिन तक आप खा सकते हैं, एक जार में भरकर आप फ्रीज में र के बाद में जार में रखें और फ्रीज में रख दूँगी तो यह रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आप देख सकते हैं इतना बढ़ियां त्यार हुआ हैं बहुत ही टेस्टी बहुत ही अच्छा बनता है और बहुत जल्दी बन जाता है तो करें और हमें जरूर बताएं थेंक यू